स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में समांतर माध्य कैसे ज्ञात करेंगे, पाँच अंक पक्का किया जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए और पाँच अंक पक्का कर लीजिए। तो समांतर माध्य कैसे निकाला जाता है और समांतर माध्य निकालने की कितनी विधियां होती हैं, आज इस वीडियो में बताया जाएगा। तो सबसे पहला काम है समांतर माध्य का सूत्र याद करना है। तो पहला सूत्र समांतर माध्य का क्या होता है, तो यहाँ पर नोट कर लीजिए। समांतर माध्य का पहला सूत्र होता है समांतर माध्य बराबर होता है कुल पदों का योग बटा कुल संख्या होता है। यहाँ पर पहला जो अगर सूत्र देखा जाए तो समांतर माध्य का होता है कुल पदों का योग, तो कुल पदों का योग बटा कुल संख्या, यह पहला सूत्र है। कुल पदों का योग बटा कुल संख्या। इस वीडियो को देखने के बाद जो है आप सभी विद्यार्थियों का पाँच अंक पक्का हो जाएगा। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए और पाँच अंक पक्का कर लीजिए। तो समांतर माध्य का पहला सूत्र हो गया कुल पदों का योग बटा कुल संख्या हो गया। अब सारणीबद्ध यदि है तो समांतर माध्य का सूत्र क्या होता है, तो यहाँ पर दो विधि से जो है समांतर माध्य पूछा जाता है। कल्पित विधि से समांतर माध्य कैसे ज्ञात करेंगे आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। तो यहाँ दूसरा सूत्र होता है समांतर माध्य बराबर होता है, तो लिखेंगे यहाँ पर समांतर माध्य बराबर। अब यहाँ पर समांतर माध्य का सूत्र क्या है, तो कहेंगे सिग्मा एफ यक्स बटा सिग्मा एफ होता है। यह सूत्र याद करेंगे, समांतर माध्य निकालने का यह जो है दूसरा सूत्र हो गया। पहला सूत्र क्या है, कुल पदों का योग बटा कुल संख्या है, और दूसरा सूत्र है सिग्मा एफ एक्स बटा सिग्मा एफ हो गया। अब आ गया नया जो विधि है कल्पित विधि। कल्पित विधि से समांतर माध्य कैसे ज्ञात करेंगे, तो यहाँ लिख लेंगे कल्पित विधि। कल्पित विधि से समांतर माध्य कैसे ज्ञात किया जाएगा। तो कल्पित विधि से अगर समांतर माध्य निकालते हैं तो उसका फार्मूला क्या बना है, तो लिखेंगे यहाँ पर समांतर माध्य बराबर होता है, तो समांतर माध्य बराबर है, अब यहाँ पर सूत्र बनेगा A plus sigma F D बटा सिग्मा एफ होता है। यह किसका सूत्र है, तो समांतर माध्य का सूत्र जो है कल्पित विधि से है। तो क्या सूत्र है, A plus sigma F D बटा सिग्मा एफ। तो यह तीन सूत्र आप सभी विद्यार्थियों को याद रखना है। तीन सूत्र याद हो गया तो समझिए आपको पांच अंक पक्का हो गया। अब इस पर हम लोग सवाल पढ़ेंगे, कैसे सवाल बोर्ड के पेपर में पूछा जाता है।
तो पहला सवाल है, अब यहाँ दिया गया प्राप्तांक है और बारंबारता यहाँ पर दिया गया है और समांतर माध्य की गणना करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर कल्पित विधि से नहीं ज्ञात करना है, कल्पित विधि से कैसे ज्ञात करेंगे आज के ही वीडियो में बताया जाएगा। तो यह केवल कहा गया समांतर माध्य ज्ञात कीजिए, प्राप्तांक बारंबारता दिया गया जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास और बारंबारता छः है, आठ है, दस है, सात है, नौ है। तो इसको कैसे हल करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से जो है यहाँ पे लिखा है प्राप्तांक, तो यहाँ पे लिखेंगे प्राप्तांक पहले लिख देंगे। प्राप्तांक लिखने के बाद से जो है एक लाइन और आपको बनाना पड़ेगा, उसका नाम रहेगा मध्यमान। क्या नाम रहेगा? मध्यमान रहेगा। उसके बाद से एक और लाइन आप खींच देंगे और यहाँ पे लिखेंगे बारंबारता, बारंबारता यहाँ पे लिख देंगे और यहाँ पर एक लाइन और खींच देंगे और यहाँ पे लिखेंगे एफ यक्स, एफ गुणे यक्स। और बारंबारता को किससे प्रदर्शित करेंगे, मध्यमान को किससे प्रदर्शित करेंगे, तो याद रखेंगे यहाँ पर बारंबारता को एफ से प्रदर्शित करेंगे और मध्यमान को यक्स से प्रदर्शित करते हैं। अब प्राप्तांक कितना से चालू हुआ है, तो यहाँ पे दिया गया है जीरो से दस, तो यहाँ लिखेंगे जीरो से दस हो जाएगा, दस से बीस हो जाएगा, बीस से तीस हो जाएगा और तीस से जो है चालीस हो जाएगा और चालीस से जो है पचास हो जाएगा। अब यहाँ तक जो है मान दिया गया है, तो यहाँ पर नोट कर लेंगे। अब इसका मध्यमान कैसे निकलता है, मध्यमान को यक्स से प्रदर्शित करेंगे। अब मध्यमान का मतलब दोनों को जोड़ेंगे, जीरो दस जोड़ेंगे दस, दस के आधा पाँच हो जाएगा, दस बीस तीस और तीस के आधा क्या होगा पंद्रह हो जाएगा, बीस तीस जोड़ेंगे पचास, पचास का आधा क्या हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, तीस चालीस जोड़ेंगे सत्तर, सत्तर का आधा क्या हो जाएगा यहाँ पर पैंतीस हो जाएगा, चालीस और पचास जोड़ेंगे नब्बे, नब्बे का आधा जो है पैंतालीस हो जाएगा। या आप ऐसे भी याद कर लेंगे, अगर ये पाँच है पंद्रह है तो दूसरा पच्चीस हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा, पैंतालीस, दस दस जोड़ते चले जाएंगे। अब यह बारंबारता है, यहाँ से नोट कर लेंगे, क्या है छः है, छः के बाद से आठ है, आठ के बाद से दस है, दस के बाद से सात है और सात के बाद से यहाँ पर नौ है। तो यह बारंबारता पेपर में दिया रहेगा, इसको उतार देना है और यह जो है प्राप्तांक पेपर में दिया रहेगा, इसको भी उतार देंगे। बस एक काम आपको करना है, मध्यमान निकालना है और इन दोनों को अब गुणा करना है। तो अब यहाँ पर पाँच के गुणा जब छः में करेंगे तो छः पचे क्या हो जाएगा तीस हो जाएगा। पंद्रह में आठ का गुणा करेंगे पंद्रह बट्ठे एक सौ बीस हो जाएगा। पच्चीस में दस के गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा दो सौ पचास हो जाएगा। पैंतीस में सात का गुणा करेंगे तो दो सौ पैंतालीस हो जाएगा, दो सौ पैंतालीस हो गया। अब पैंतालीस में नौ का गुणा करेंगे तो चार सौ पाँच हो जाएगा। अब इसको जोड़ देंगे, अब इसको जोड़ेंगे और इसको जोड़ेंगे, जब इसको जोड़ेंगे तो एक हज़ार ये पचास आ जाएगा और इसको जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा चालीस आ जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कैसे आया है। सामने सामने गुणा करना है आपको, गुणा करके इसको जोड़ना है और बारंबारता को जोड़ना है।
मध्यमान को जोड़ा नहीं जाता है। अब यहाँ पे लिखेंगे समांतर माध्य। अब समांतर माध्य का फार्मूला क्या है तो आप सभी विद्यार्थियों को बता चुके हैं, अभी ही बताया गया है, इसी वीडियो में बताया गया है शुरू में समांतर माध्य का सूत्र होता है। अब यहाँ कल्पित विधि नहीं कहा गया है, इसलिए समांतर माध्य का सूत्र होगा सिग्मा एफ एक्स बटा हो जाएगा सिग्मा एफ हो जाएगा। अब सिग्मा एफ एक्स का मतलब एफ एक्स वाला लाइन का जोड़ कितना है, तो एफ एक्स लाइन वाला जोड़ है एक हज़ार पचास है। अब बटा क्या है यहाँ पर चालीस है। अब ये जीरो से जीरो काट दीजिए, चार से भाग कर देंगे तो चार से भाग करेंगे तो चार दूनी आठ हो जाएगा, चार दूनी आठ हो गया, भाग करेंगे तो आ जाएगा छब्बीस दशमलव दो पाँच आ जाएगा। पूरा आंसर क्या आ जाएगा छब्बीस दशमलव दो पाँच, यही इसका क्या बनेगा आंसर बन गया। तो समझ में आ गया होगा यह प्रश्न कैसे हल किया गया। पाँच नंबर जो है पक्का हो जाएगा, आएगा पेपर में जरूर। अब यहाँ पर देखेंगे कल्पित विधि से कैसे समांतर माध्य ज्ञात करते हैं। तो अब यहाँ पे आ गया वर्ग अंतराल दिया गया है, बारंबारता दिया गया और लिखा गया कल्पित विधि से समांतर माध्य ज्ञात कीजिए। अब कल्पित विधि से समांतर माध्य कैसे ज्ञात करना है, तो यहाँ पर सबसे पहले जो है यहाँ पे लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से जो है इसमें कितने कॉलम बनाया जाएगा, तो पहले कॉलम को समझ लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले वर्ग अंतराल का कॉलम बनेगा, तो यहाँ लिखेंगे वर्ग अंतराल। अब यहाँ वर्ग अंतराल पहला कॉलम बन जाएगा, तो वर्ग अंतराल के बाद से दूसरा कॉलम क्या बनेगा, तो दूसरा कॉलम याद रखेंगे मध्यमान बनेगा। क्या बनेगा, मध्यमान बनेगा। मध्यमान के बाद से जो है क्या बनेगा, यहाँ पर जो है और यहाँ पर एक बनेगा डी, उसको नाम रहता है विचलन कहा जाएगा, और विचलन यक्स माइनस जो है ए हो जाएगा, और उसके बाद से जो लाइन बनेगा यफ बनेगा, और यफ के बाद से जो है यहाँ पर एफ डी बनेगा। इतना लाइन आपको याद रखना पड़ेगा, इसमें कॉलम बनेंगे। पहला वर्ग अंतराल, उसके बाद से मध्यमान, मध्यमान के बाद से इसको डी, डी के बाद से एफ, और एफ के बाद से एफ डी बनेगा। अब इसमें मध्यमान को किससे प्रदर्शित करेंगे, तो मध्यमान को याद रखेंगे यक्स से प्रदर्शित करेंगे। और बार यह एफ का नाम क्या है, तो बारंबारता हो जाएगा। अब वर्ग अंतराल कहाँ से चालू हुआ है, तो 45 से 55 चालू हुआ है, 45 से 55, 55 से जो है पैंसठ, पैंसठ से पैंसठ से पचहत्तर, और पचहत्तर से जो है पचासी, और पचासी से पचासी से पंचानवे, यहाँ तक जो है आपका जो बना है वर्ग अंतराल बना है। अब मध्यमान कैसे निकलेगा, 45 और 55 जोड़ लेंगे, और जोड़ने 45 55 100, और 100 का आधा क्या बनेगा, 50 हो जाएगा। मध्यमान का मतलब दोनों जोड़ के आधा हो जाएगा। 50 ये जोड़ेंगे तो 120 होगा, तो इसका मतलब ये 60 हो जाएगा। यह हो जाएगा मान लीजिए ये 70 हो जाएगा, यह क्या बनेगा 80 हो जाएगा, और यह क्या बनेगा 90 हो जाएगा। यह कैसे है, दोनों को जोड़ के आधा करेंगे मध्यमान। अगर बीच दो, दो आपको मालूम हो जाए तो बीच का गैपिंग मालूम कर लीजिए कितने का है, उतना जोड़ते चले आइए।
अब डी कैसे निकलेगा, पहले लिखा यक्स, तो यक्स का मतलब ये पचास हो जाएगा, ये साठ हो जाएगा, ये सत्तर हो जाएगा, यह अस्सी हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा, minus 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 minus. अब इसमें लिखा है ए, अब इसमें से कोई भी संख्या को आप ए मान सकते हैं। अब इसमें से ए किसको मानेंगे, आप जिसको चाहें आप इतनी संख्या में से किसी को ए मानना पड़ेगा, मतलब उस संख्या को ए दिखाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मान लेते हैं अगर सत्तर है, सत्तर को ही हम ए मान लेते हैं। आप अस्सी भी मान सकते हैं, नब्बे भी मान सकते हैं, जो मानेंगे वो घटाना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमने सत्तर माना है, सत्तर मान के लगा रहे हैं। आप चाहे तो आप अस्सी मान के लगाइए, नब्बे मान के लगाइएगा, तो इसका मतलब सत्तर इसमें से घटा दीजिए। जो मानेंगे यह सत्तर इसमें से क्या हो जाएगा, घट जाएगा। सत्तर घटने के बाद से क्या आएगा, यहाँ पर लिखना पड़ेगा। कल्पित विधि जो है कैसे हल करते हैं, ध्यान से देख लीजिए कैसे सीखना है। पचास में से सत्तर घटाएंगे तो यह होगा माइनस बीस हो जाएगा। साठ में से सत्तर घटाएंगे तो माइनस ये दस हो जाएगा। सत्तर में सत्तर जाएगा जीरो, अस्सी में से सत्तर घटेगा तो दस, अस्सी में से सत्तर घटेगा तो यह हो जाएगा बीस। तो समझ में आ गया होगा कि यह डी कैसे मान निकाला जाता है। इसमें से कोई भी संख्या आप मान सकते हैं, आंसर आ जाएगा। तो इसमें से जो आपको संख्या मानना है, इसमें से एक संख्या आपको लेकर के घटाना है। अब यफ, यह मतलब क्या दिया है, बारंबारता, तो बारंबारता तीन है, ये पेपर से नोट करेंगे, दस है, ग्यारह है, आठ है, तीन है। बीस में तीन, तीन का गुणा करेंगे तो माइनस साठ हो गया, माइनस ये सौ हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और ग्यारह अट्ठे आपका ग्यारह, दस में आठ का गुणा करेंगे अस्सी होगा, बीस तिहाई साठ हो जाएगा। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए तो आठ छः हो गया, ये चौदह, एक सौ चालीस हुआ और ये माइनस एक सौ साठ है। अब बताइए यह एक सौ चालीस है और यह एक सौ साठ है, घटाएंगे तो माइनस क्या आ जाएगा, बीस आ जाएगा, माइनस बीस। और यह मध्यम जो बारंबारता है, बारंबारता को भी जोड़ना है, तो बारंबारता को अगर इसमें जोड़ते हैं तो इसमें क्या आएगा, तो बारंबारता जोड़ेंगे तो यह पैंतीस आ जाएगा। क्या आएगा, पैंतीस। इसको जोड़ के चेक कर लीजिएगा। ये माइनस बीस कैसे है, दोनों को जोड़ लिया गया और इसको घटा करके, दोनों जोड़ करके इसको घटाएं, यह माइनस साठ माइनस सौ मिलके माइनस एक सौ साठ हुआ और यह एक सौ चालीस है, घटेगा तो माइनस बीस हो जाएगा। तो यह लाइन समझ में आ गया और कैसे इसको हल किया गया। अब यहाँ पे लिखेंगे समांतर माध्य का सूत्र जो है क्या होगा, तो लिखेंगे यहाँ पर समांतर माध्य बराबर क्या होगा, तो समांतर माध्य बराबर यहाँ सूत्र लिखेंगे, कल्पित विधि से है, तो कल्पित विधि से समांतर माध्य का सूत्र क्या बताया गया है, तो ए सूत्र बताया गया A plus sigma F D बटा सिग्मा एफ बताया गया है। अब ए, ए क्या माना गया है, तो ए सत्तर माना गया है, तो अब यहाँ ए के जगह पे आप लोग सत्तर रख दीजिएगा, सत्तर हो गया, प्लस हो जाएगा एफ डी का मान क्या आया, तो माइनस ये बीस आया है, बटा हो जाएगा, और एफ सिग्मा एफ का मान क्या है, पैंतीस है, तो सिग्मा एफ का मान पैंतीस रख देंगे। अब आगे बढ़ेंगे, सत्तर हो गया, प्लस माइनस मिलकर के माइनस हो जाएगा, बीस बटा जो है पैंतीस हो जाएगा। पाँच से भाग कर दीजिए, पाँच से भाग करेंगे तो पाँच चौको बीस हो जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस हो जाएगा। क्या बनेगा, सत्तर में से क्या घटेगा, चार बटा क्या है, चार बटा सात हो जाएगा। तो सत्तर में से चार बटा सात को घटा देंगे। अब चार बटा सात, सात में से चार को भाग कर दीजिए तो क्या बनेगा, सत्तर माइनस भाग करेंगे तो क्या आएगा, जीरो दशमलव पाँच सात आ जाएगा। अब सत्तर में से जीरो दशमलव पाँच सात को घटा देंगे तो यह हो जाएगा कितना, उनहत्तर दशमलव चार तीन परसेंट, मतलब यह आपका इसका आंसर आ जाएगा। समझ में आ गया होगा कैसे इसको हल किया गया। तो कल्पित विधि से कैसे हल करते हैं तो आपसे विद्यार्थी अच्छे से समझ लीजिए कैसे इसको हल किया गया। अब इसमें ध्यान देना है, ए वाला मान, इसमें कोई भी संख्या को आप ए मान करके लगाएंगे आपका आंसर आ जाएगा, जो मानेंगे वही संख्या इसमें घटाइएगा। तो ये कल्पित विधि से समांतर माध्य सीख गए होंगे। अब एक प्रश्न और आता है, पी का मान ज्ञात कीजिए, यक्स का मान ज्ञात कीजिए, तो कैसे इसको मान हल करेंगे, एक प्रश्न और भी समझ लेते हैं। यह प्रश्न कई सालों से बोर्ड के पेपर में पूछा जाता है। P का मान ज्ञात कीजिए, इसमें समांतर माध्य दिया रहेगा, P का मान आपको निकालना है। तो निम्नलिखित बारंबारता बंटन का समांतर माध्य देखिए पच्चीस है। जब समांतर माध्य दे दिया रहेगा तो समझिए P का मान कभी पूछेगा, कभी K का मान पूछेगा, जो इसमें दिया रहेगा उसका मान पूछेगा, P का, K का, Y का, X का, ऐसे प्रश्न पूछा जाता है। अब इसको कैसे हल करेंगे, ये तो पेपर में आपको दिया रहेगा। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से यहाँ लिखेंगे वर्ग अंतराल। अब यहाँ लिखेंगे वर्ग अंतराल हो जाएगा, और वर्ग अंतराल निकालने के बाद से जो है यहाँ पर कॉलम क्या बनाएंगे, जो कॉलम पहला क्वेश्चन बनाए हैं वही कॉलम बनाना पड़ेगा। वर्ग अंतराल के बाद से मध्यमान बनाएंगे, मध्यमान के बाद से जो है बारंबारता बनाएंगे, बारंबारता के बाद से जो है एफ एक्स बनाएंगे, बारंबारता हो जाएगा। तो बारंबारता बन गया और यहाँ पे बनेगा एफ एक्स हो जाएगा। तो यह लाइन जो है आपसे विद्यार्थी समझ गए होंगे कैसे इसको हल किया गया, वर्ग अंतराल, मध्यमान, बारंबारता और एफ एक्स। और याद रखेंगे जो मध्यमान होता है इसको यक्स से प्रदर्शित करते हैं और बारंबारता को यक्स से प्रदर्शित करते हैं। अब इसमें मान को भर लेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या मान दिया, वर्ग अंतराल क्या है, जीरो से दस है, दस से बीस है, बीस से तीस है, तीस से चालीस है, तीस से यहाँ लिखेंगे तीस से चालीस है, चालीस से पचास है, पचास है, बस यहीं तक आपको दिया गया है। अब यहाँ मध्यमान जीरो दस जोड़ेंगे दस, दस के आधा पाँच, पंद्रह बीस दस जोड़ेंगे तीस, तीस के आधा पंद्रह, पचास का आधा पच्चीस, दोनों जोड़ करके साथ मतलब दोनों जोड़ करके आधा, पचास चालीस नब्बे, नब्बे का आधा पैंतालीस, पैंतालीस हो जाएगा। अब बारंबारता जो दिया है प्रश्न में क्या दिया है, पाँच है, अट्ठारह है, पंद्रह है, पी है, छः है। अब इसको गुणा करेंगे, पाँच के गुणा पाँच में तो पाँच पचे पच्चीस हो जाएगा। पंद्रह में अट्ठारह का गुणा करेंगे तो पंद्रह में अट्ठारह का गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा दो सौ सत्तर हो जाएगा, दो सौ सत्तर। पंद्रह में पच्चीस में पंद्रह का गुणा करेंगे तो तीन सौ पचहत्तर हो जाएगा। और पैंतीस में पी का गुणा करेंगे तो यह पैंतीस पी हो जाएगा। और पैंतालीस में छः का गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा दो सौ सत्तर हो जाएगा। अब इसको जोड़ देंगे, इसको जोड़ेंगे और इसको जोड़ेंगे, दोनों को जोड़ करना है। जोड़ कैसे किया जाता है, तो सबसे पहले P है तो पहले P को किनारे कर दीजिए, प्लस कर लीजिए। अब पाँच को, अठारह को, पंद्रह को और छः को जब जोड़ेंगे तो क्या आएगा, चौवालीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, चौवालीस। और इसमें पैंतीस पी को किनारे कर देंगे, ये पैंतीस पी नहीं गिना जाएगा, याद रखिए पैंतीस पी का जोड़ अलग रहेगा। और ये 270, 375, 270 और 25 को जब जोड़ेंगे तो ये टोटल जोड़ आएगा 940 आ जाएगा। कितना आएगा, 940 आएगा। याद रखिए 35 पी को किनारे आपको लिखना है, इसमें जो है 940 में इसको नहीं जोड़ा जाएगा। अब यहाँ पे लिखेंगे समांतर माध्य, वो भी जो है पी का मान आपको ज्ञात करना है। तो कैसे लिखेंगे, यहाँ समांतर माध्य आपको प्रश्न में ही दे दिया है 25। समांतर माध्य प्रश्न जब शुरू में पढ़ा गया तो समांतर माध्य इसमें दिया हुआ है। तो पहले समांतर माध्य का सूत्र लिखेंगे। समांतर माध्य का सूत्र होता है सिग्मा एफ एक्स बटा सिग्मा, तो सिग्मा एफ एक्स बटा क्या होता है, सिग्मा एफ होता है। अब यहाँ मान भरेंगे तो समांतर माध्य का मान क्या दिया गया था प्रश्न में, तो प्रश्न में 25 देख लीजिए। एक बार और प्रश्न को देख लेते हैं। देखिए समांतर माध्य क्या है, 25 है। तो समांतर माध्य का मान इसमें दे दिया है, तो समांतर माध्य की जगह पे क्या लिखेंगे, 25 हो जाएगा। बराबर सिग्मा एफ एक्स का मान क्या है, तो लिखेंगे यहाँ 940 है, प्लस है और 35 पी है, बटा हो जाएगा, नीचे क्या है 44 है, प्लस जो है पी है। अब यहाँ पर यह सिग्मा एफ एक्स का मान भरा गया है और यहाँ सिग्मा एफ का मान को रखा गया है। अब इसमें इसको गुणा करेंगे, 25 का गुणा 44 में होगा और 25 का गुणा पी में होगा। तो गुणा जब करेंगे तो क्या आएगा, अब 25 का गुणा जब 44 में करेंगे तो इसका गुणा करने पर कितना आएगा, तो यह और ऊपर क्या दिया है 940, तो पहले यहाँ लिखेंगे 940 प्लस पैंतीस पी हो जाएगा, बराबर हो गया। और 25 में जब 44 का गुणा करेंगे तो यह गुणा करने पर आएगा 1100, कितना आएगा 1100, गुणा करके चेक कर सकते हैं। 25 में पी का गुणा करेंगे तो यह बनेगा 25 पी हो जाएगा। अब पी वाला पी के पास कर लीजिए, ये 25 पी इधर आएगा, 940 उधर जाएगा, तो क्या बनेगा पैंतीस पी माइनस पच्चीस पी बराबर हो जाएगा, कितना होगा यहाँ पर 1100 हो जाएगा, माइनस नौ सौ चालीस हो जाएगा। अब इसमें से घटा दीजिए, पैंतीस पी में से पच्चीस पी घटाएंगे तो यह बनेगा दस पी हो जाएगा बराबर, और ग्यारह सौ में से जो है यहाँ नौ सौ चालीस घटाएंगे तो यह बनेगा एक सौ साठ हो जाएगा, एक सौ साठ हो जाएगा। दस को नीचे भेज दीजिए तो पी बराबर क्या बनेगा एक सौ साठ बटा दस हो जाएगा। दस से जो है भाग कर दीजिए, पी का मान निकल गया। समझ में आ गया होगा पी का मान क्या आ जाएगा, सोलह हो जाएगा। तो इसका मतलब पी का मान वहाँ पर सोलह रखा जाएगा। तो कैसे यहाँ पे हल किए हैं एक बार और समझ लेते हैं। समांतर माध्य पच्चीस दिया है, सिग्मा एफ एक्स का मान निकला है नौ सौ चालीस प्लस पैंतीस पी और सिग्मा एफ का मान चौवालीस प्लस पी, तो चौवालीस का गुणा पच्चीस में और पच्चीस का गुणा पी में, तो एक ग्यारह सौ हो जाएगा, पच्चीस पी होगा। पी वाला पी के पास कर लीजिए और यह जो है अंक वाला को एक पास कर लीजिए। ग्यारह सौ में से नौ सौ चालीस घटाइए, एक सौ साठ होगा, दस नीचे जाएगा, दस से भाग करिएगा, पी का मान आ गया सोलह। तो समझ में आ गया कैसे इसको हल किया गया। एक प्रश्न और आता है समांतर माध्य कैसे हल करेंगे, एक प्रश्न को अच्छे से और देख लेते हैं। यह प्रश्न एक नंबर में पूछा जाता है। संख्या पाँच, दस, पंद्रह, बीस, बाईस, बीस, पैंतीस, चालीस, ऐसे एक संख्या दे देगा और उसमें पूछा जाएगा समांतर माध्य ज्ञात कीजिए। तो कैसे यहाँ पे समांतर माध्य ज्ञात करेंगे, यह एक नंबर का प्रश्न है। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे यहाँ पर हल, और हल में इस संख्या को पहले नोट करेंगे। क्या दिया गया, पाँच है, दस है, पंद्रह है, बाईस है, बीस है, पैंतीस है और चालीस है। अब यहाँ पे समांतर माध्य ज्ञात करेंगे तो सबसे पहले लिखेंगे समांतर माध्य का सूत्र क्या होता है। तो यहाँ पे सारणी बंध नहीं है, तो सारणी बंध जब नहीं रहता है तो समांतर माध्य का सूत्र पढ़े हैं, बताए हैं आज के ही वीडियो में कि कुल पदों का योग बटा क्या होता है, कुल संख्या होता है। तो कुल पदों का योग बटा कुल संख्या, तो कुल पदों का योग बटा हो जाएगा यहाँ पर कुल संख्या। टोटल आपको अगर अच्छे से इसको तैयार कर लें समांतर माध्य तो पाँच नंबर जो है आपको पक्का है आएगा पेपर में। तो यहाँ पर अब किस कुल पदों को जोड़ दीजिए, क्या है, पाँच है, दस है, पंद्रह है, पंद्रह के बाद से बाईस है, बाईस के बाद से बीस है, बीस के बाद से पैंतीस है, पैंतीस के बाद से चालीस है। कुल पदों का योग हो गया, बटा हो जाएगा। और कुल संख्या, इसमें कुल संख्या कितना हो रहा है, तो कुल संख्या इसमें सात है, तो नीचे सात लिख दीजिए। अब पूरा को जोड़ेंगे तो एक सौ सैंतालीस आ जाएगा, एक सौ सैंतालीस पूरा को जोड़ो एक सौ सैंतालीस, नीचे सात हो जाएगा, सात से भाग करेंगे तो यह आ जाएगा इक्कीस आ जाएगा। ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो यह एक नंबर पक्का आएगा, बहुविकल्पी प्रश्न में यह प्रश्न पूछा जाता है। तो आपको ऐसे समांतर माध्य में जो अंक दे दिया जाएगा और उसमें पूछा जाएगा समांतर माध्य कौन होगा, तो उसको हल करके पता कर लेंगे समांतर माध्य क्या आएगा। तो आज के इस वीडियो में केवल समांतर माध्य बताया गया। तो आज के ये वीडियो आप सभी विद्यार्थियों को कैसा लगा, आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे दिया पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।